हेलो एवरीवन, आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आलू की सब्ज़ी की रेसिपी। ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। इसे आप रोटी, चावल, पराठा सब के साथ खा सकते हैं, लेकिन पूरी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो अलग ही है। तो चलिए बिना देरी के रेसिपी को शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल के गर्म होते ही मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच जीरा, टू pinch Hing, दो हरी मिर्च। मिर्च को मैंने बीच से काट लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है एक medium size का प्याज। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच लहसुन, जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है, और एक चम्मच अदरक, इसको भी मैंने ग्रेट कर लिया है। तो चलिए प्याज, लहसुन और अदरक को मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए थोड़ा सा सोटे कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे प्याज का कलर चेंज हो गया है। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे टमाटर। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, जिसको मैंने प्यूरी बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुछ देर हम इन्हें ऐसे ही चलाते रहेंगे। इसके बाद हम ढक्कन लगाकर करीब एक दो मिनट के लिए इन्हें लो फ्लेम पर पका लेंगे। तो देखिए, मसाले ने तेल जो है किनारों पर छोड़ दिया है। हमारा मसाला अच्छे से पक गया है। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं आलू। यहाँ पर मैंने तीन medium size के आलू को बॉईल कर लिया था। उनमें से दो आलू को मैंने अनइवनली काट लिया है और एक आलू को जो है वो मैश कर लिया है, जिससे होगा ये कि सब्जी में आलू के पीसेस भी अच्छे से दिखेंगे और हमारी ग्रेवी जो है वो थिक बनकर भी तैयार होगी। तो चलिए मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसे ढक्कन लगाकर करीब दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो चलिए दो तीन मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। ये करना बहुत ज़रूरी है। इससे होता ये है कि हमारे आलू में मसाले की कोटिंग अच्छे से हो जाती है, जिससे कि हमारी सब्ज़ी का स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी लिया है। जितनी आपको सब्ज़ी की थिकनेस चाहिए उससे थोड़ा ही ज़्यादा हम इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि अगर हम इसमें ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ओवर कुक की वजह से हमारी सब्ज़ी जो है वो टेस्टी बनकर तैयार नहीं होगी। अब देखिए यहाँ पर मैंने लिए है आधा चम्मच Chat masala और आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर।
अब हम ढक्कन लगाकर इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ऐसे ही ढककर पका लेंगे। तो चलिए पाँच मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। तो देखिए हमारी सब्जी जो है अभी बनकर तैयार नहीं हुई है, हमें इसे कुछ देर और ढककर पकाना होगा। तो चलिए दो तीन मिनट और सब्जी को मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं। तो देखिए हमारी सब्जी ने किनारों पर तेल को छोड़ दिया है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी सब्जी की कंसिस्टेंसी परफेक्ट आ गई है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है। इस स्टेज पर मैं इसमें डाल दूँगी आधा चम्मच Garam masala. मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक मुट्ठी Kasuri methi. आप Kasuri methi को ज़रूर डालें अगर आपके पास है तो, नहीं तो आप इसमें हरे धनिए का यूज़ भी कर सकते हैं, उससे भी सब्जी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। तो बस हमारी सब्जी जो है वो बन करके तैयार है। तो चलिए अब हम इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो देखिए पाँच मिनट के बाद हमारी सब्जी जो है वो बन करके तैयार है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसे सर्व करने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक सर्विंग बोल। तो देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी सी सब्जी बन करके तैयार है। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें और ट्राई करने के बाद आपकी सब्जी कैसी बनी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। मुझे आपकी कीमती फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे होगा ये कि मेरी आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.